जय श्री राम दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार top के बारे में और एक amplifier के बारे में, जो कि एक भाई ने कमेंट किया था। कमेंट आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे भाई ने कहा था कि क्या आप मेरे लिए वीडियो बना सकते हैं। तो दोस्तों पहली बात तो आप लोगों को बता देता हूँ, दोस्तों आप लोग जिस टॉपिक पे कमेंट करते हैं उसी टॉपिक पे मैं ज़्यादा वीडियो लाने की कोशिश रखता हूँ, मतलब बनाने की कोशिश करता हूँ। और जब दोस्तों आप लोग कमेंट नहीं करते हैं तब मैं और टॉपिक पे वीडियो बना देता हूँ। बाकी आप लोग कमेंट करते हैं मैं उसी पे वीडियो बना के देता हूँ आप लोगों को। तो दोस्तों आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं। और भाई का कमेंट और भी था कि चार top 400 वाट के होने चाहिए, प्लस में एक एचएफ भी होना चाहिए top के अंदर। और दोस्तों उन चार top को चलाने के लिए Stranger ब्रांड की एक फोर के amplifier होनी चाहिए और एक मिक्सर होना चाहिए। ये भाई का कमेंट था। दोस्तों आप लोग कमेंट भी देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे चार top के बारे में बात करेंगे और चार top को चलाने के लिए हम amplifier के बारे में भी बात करेंगे, कौन सी हमें amplifier लेनी है। बाकी Stranger ब्रांड की फोर के amplifier भाई ने कहा है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे चार top हैं जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों बताऊंगा कि इसमें हम speaker कौन सा डालने वाले हैं, कितने वाट्स का डालने वाले हैं। तो जैसे कि भाई ने कहा था कि चार top होने चाहिए और 400 वाट्स के हमारे speaker होने चाहिए। तो दोस्तों अब पहले बात कर लेते हैं कि हम top के अंदर speaker कौन सा डालेंगे, फिर आपको बताएंगे एचएफ कौन सा होगा और नेटवर्क प्लेट कौन सी होगी, फिर चार top को चलाने के लिए amplifier कौन सी होगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं speaker की। तो दोस्तों यहाँ पे हम top के अंदर speaker डालने वाले हैं Paudio brand का, जो कि आप लोग speaker देख सकते हैं। अगर दोस्तों speaker के स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं तो दोस्तों speaker के पहले मॉडल नंबर की बात कर लेते हैं। दोस्तों इस speaker का मॉडल नंबर Paudio brand का ये है हमारा पंद्रह बी एम चार सौ बीस का मॉडल नंबर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये Paudio brand है, काफ़ी फेमस ब्रांड है। काफ़ी लोग इस speaker को या इस ब्रांड के speaker को काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस सुनने को मिलता है। मेरे पास भी दोस्तों दो Paudio के top हैं, चार सौ वाट्स में ही हैं। वही मैं speaker आपको बता रहा हूँ कि इसमें कौन सा हम डालने वाले हैं, किस मॉडल का। ठीक है दोस्तों, दोस्तों इसका ये मॉडल नंबर हो गया। अब बात कर लेते हैं speaker के वाट्स की। तो दोस्तों ये हमारा 400 वाट्स का ए एस पावर में speaker आता है। इस पावर को दोस्तों आप लोग आर एम एस पावर में कन्वर्ट करेंगे तो दोस्तों इसका समथिंग मतलब लगभग इसका 390 या पंचानवे वाट्स होगा। ठीक है, 400 मान के चल सकते हैं कि इसका आर एम एस पावर 400 वाट्स के आसपास है, मतलब 400 के अंदर ही है। ठीक है, एंड अब बात कर लेते हैं इस speaker के speaker साइज़ की कि दोस्तों ये हमारा speaker कितने साइज़ में दिया गया है, 12 इंच का है या 15 इंच या 18 इंच का है। तो दोस्तों ये हमारा 15 इंच का speaker है। ठीक है दोस्तों, और अब बात कर लेते हैं इस speaker के नॉमिनल एम्पिडेंस की। तो दोस्तों ये हमारा एटॉम का speaker आता है। ज़्यादातर दोस्तों हमारे एटॉम के ही speaker आते हैं, ये भी हमारा एटॉम का ही speaker है।
और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस speaker की फ्रिक्वेंसी रेंज की। तो दोस्तों आपको 40 हर्ट्ज से लेके 3000 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी देखने को मिल जाती है, जो कि फ्रिक्वेंसी भी काफ़ी बेस्ट दी गई है। आप इस speaker को लाइव और डीजे में दोनों चला सकते हैं। भाई ने ये नहीं कहा था कि लाइव के लिए हमें speaker चाहिए, मतलब top चाहिए, या डीजे के लिए top चाहिए। भाई ने केवल यही कहा था कि 400 वाट्स के हमारे चार top होने चाहिए, मतलब 800 वाट्स का हमारा top होना चाहिए। तो दोस्तों हम यहाँ पे ऐसा मतलब speaker या समझ सकते हैं top बता रहे हैं, इसको आप लाइव प्रोग्राम में भी यूज़ कर सकते हैं और डीजे में भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसको लाइव प्रोग्राम में ज़्यादा यूज़ करेंगे तो दोस्तों ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि दोस्तों ये जो speaker है लाइव प्रोग्राम के लिए काफ़ी बेस्ट है। बाकी आप इसको डीजे में भी चला सकते हैं, 400 वाट्स का है, कोई दिक्कत नहीं है, लोग चलाते भी हैं भाई। 400 वाट्स का ये speaker लोग इसको चलाते भी हैं डीजे में, आप दोनों जगह चला सकते हैं। इसीलिए दोस्तों मैंने आपको एक ऐसा ही speaker बताया, ठीक है। और वॉइस कॉइल की बात करते हैं, speaker के अंदर कितने इंच की वॉइस कॉइल पड़ी हुई है। तो दोस्तों तीन इंच की वॉइस कॉइल यूज़ की गई है कॉपर में, जो कि काफ़ी बेस्ट कॉइल यूज़ की गई है इस इस speaker के अंदर। और दोस्तों इस speaker के अगर वेट की बात करते हैं, वज़न की बात करते हैं, speaker का कितना वज़न दिया गया है, तो दोस्तों साढ़े नौ किलो का ये हमारा speaker है, नाइन पॉइंट फाइव के जी का ये दोस्तों हमारा speaker है, साढ़े नौ किलो का ये speaker वज़न में आता है। पी ब्रांड का ये हमारा speaker है, काफ़ी बेस्ट speaker है भाई, काफ़ी बेस्ट है speaker. और आप लोगों को बता देता हूँ अभी ये जो speaker है, इस speaker में डुप्लीकेट भी काफ़ी आते हैं। दोस्तों market में आप जब speaker लेने जाएंगे तो दोस्तों इसी speaker का सेम कॉपी मतलब डुप्लीकेट भी market में मिलेगा, बट आपको ओरिजिनल ही speaker लेना है, ठीक है। original speaker लेंगे तभी आपको अच्छी क्वालिटी सुनने को मिलेगी। वरना तो दोस्तों speaker जब लेना सोच समझ के लेना और ओरिजिनल ही speaker लेना, फिर आपकी जैसी मर्जी, ठीक है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं कैबिनेट की। तो दोस्तों यहाँ पे आप पी का इसमें हम speaker डालने वाले हैं 400 वाट इसका कैबिनेट आप लोग इसमें ले सकते हैं, jbl ब्रांड का भी ले सकते हैं और आर सी ब्रांड का भी ले सकते हैं। कोई आप लोग कैबिनेट ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी मैं तो दोस्तों jbl मॉडल का एस आर एक्स सात सौ पच्चीस मॉडल का कैबिनेट यूज़ करता हूँ, उसमें ही मैंने ये speaker डाले हुए हैं। आप jbl ब्रांड का भी ले सकते हैं इस मॉडल का top, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे speaker और कैबिनेट की बात हो चुकी है, अब बात कर लेते हैं एच एफ की। फिर उसके बाद आपको amplifier भी बताएंगे कौन सी लेनी है top को चलाने के लिए, चार top जो कि हम रेडी करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर एच एफ की बात करते हैं तो दोस्तों एच एफ हम यहाँ पे 450 डालने वाले हैं, वो भी ए टी I pro brand का। प्लस में दोस्तों आपको हॉर्न भी लेना होगा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग 450 का एच एफ ले सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी जानकार देगा। और इस एच एफ को चलाने के लिए हम नेट प्लेट यूज़ करेंगे, वो भी 450 की ए टी I pro brand की। इसमें आप लोकल भी कोई ब्रांड की ले सकते हैं, बाकी ए टी I pro brand की आप लोग ले ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि ए टी I pro brand का हमारा एच एफ भी होगा। तो दोस्तों आप लोग 450 नेट प्लेट भी ले सकते हैं, जो कि आपको पाँच छः सौ रुपये तक की मिल जाएगी नेट प्लेट, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी एच एफ और नेट प्लेट हो चुकी है, speaker भी हो गया, कैबिनेट भी हो गया।
तो दोस्तों एक top को रेडी करने में इतना ही आइटम लगता है, दो speaker, एक एच एफ और दोस्तों एक हमारा नेट प्लेट और एक हॉर्न जो कि एच एफ के साथ में लगता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे इतना सामान हो जाता है एक top के लिए। तो दोस्तों आप लोग चार top ले लेना, जैसे कि भाई ने कमेंट भी किया था, आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे चार top आप लोग ले सकते हैं, जो कि चार चार सौ वाट के हमारे speaker रहेंगे top के अंदर, प्लस में हमारा एच एफ होगा, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इन चार top को चलाने के लिए हम amplifier कौन सी लेंगे, किस ब्रांड की और कितने वाट्स की लेंगे। भाई ने दोस्तों कमेंट में तो ये कहा था कि भाई चार top चार सौ वाट इसके डुअल एच एफ के साथ होने चाहिए और हमारा एक फोर के amplifier होना चाहिए, वो भी Stranger ब्रांड का। भाई आपको बता देता हूँ कि फोर के amplifier आप लोग इन चार top पे नहीं चला सकते हैं, क्योंकि amplifier जो है हमारा फोर के मॉडल का वो दोस्तों हमारा एक चैनल में दो हज़ार वाटेज आउटपुट निकाल के देता है टू ओम में, ठीक है। हमारे दो टोपों का जो वाटेज बनेगा वो दोस्तों सोलह सौ वाटेज बनेगा। तो दोस्तों चार सौ वाटेज ज़्यादा रहेगा तो दोस्तों हमारे speaker जलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। इससे बेस्ट है आप लोग amplifier Stranger ब्रांड का ही एस पी बी थ्री के मॉडल का आप लोग amplifier ले लें, जो कि वो हमारा amplifier टू ओम पे पंद्रह सौ वाटेज ही आउटपुट निकाल के देता है, जो कि हमारे speaker से कम सौ वाटेज आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों हमारा speaker नहीं जलेगा, मेन बात है speaker नहीं जलेगा। तो दोस्तों speaker नहीं जलेगा तो दोस्तों हम अगर खुल के भी बजाएंगे तो दोस्तों ज़्यादा बेस्ट भी रहेगा और हमारे speaker भी नहीं जलने के चांसेस रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग एस पी बी थ्री के amplifier लें, जो कि काफ़ी बेस्ट amplifier है। Stranger ब्रांड की मैं भी एम्पलीफायर्स यूज़ करता हूँ, जैसे कि P V T five zero one amplifier हो गई और सेवन ज़ीरो वन हो गई, ये सभी amplifier मैं यूज़ करता हूँ। बाकी थ्री के फोर के यूज़ नहीं करता हूँ, बट मैं आपको अपने ओपिनियन से और एक्सपीरियंस के अनुसार बता रहा हूँ कि आप लोग थ्री के ही amplifier लें Stranger ब्रांड की इन चार top को चलाने के लिए, जो कि आपके एक चैनल पे आपके दो top चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। और दूसरे चैनल पे भी हमारे यही दो top चल जाएंगे, मतलब इस amplifier पे टोटल हमारे चारों top चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप लोग बारह घंटे भी बजाएंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली, इतना बेस्ट amplifier आपको पता है और speaker भी काफ़ी बेस्ट है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। अगर आपके दोस्त भी चार top लेना चाहते हैं चार सौ वाट के speaker में, तो ताकि दोस्तों वो भी वीडियो देख सकें। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद, वंदे मातरम।